गणेश चतुर्थी से शुरू हुए 10 दिवसीय गणेश उत्सव का अनंत चतुर्थी को समापन होकर सभी गणेश भक्तों ने अपने घर विराजे गणपति बप्पा को नम आँखों से विदाई दी। 28 सितंबर की दोपहर से ही गणपति बप्पा मोरिया अगले बरस तू जल्दी आकी गगनभेदी जयघोषों के साथ परिजन गणपति बप्पा के विसर्जन हेतु नदी, तालाब और कृत्रिम तालाबों की ओर बढ़ने लगे। शाम होते होते गणेश विसर्जन स्थलों पर भाविकों की भीड़ उमड़ने लगी। सावनेर नगर पालिका द्वारा बस स्टैंड, गांधी चौक, बाजार चौक और मुरलीधर मंदिर परिसर में कृत्रिम जल कुंभ और निर्माल्य संकलन केंद्र स्थापित कर उनमें गणेश विसर्जन का अनुरोध भाविकों से किया। जहां सैकड़ों लोगों ने इस कृत्रिम जल कुंभ में गणेश विसर्जन किए तो वहीं अनेकों नदी और घरों में ही बप्पा का विधिवत विसर्जन कर बप्पा को विदाई दी गई। गणेश विसर्जन सुचारू रूप से संपन्न हो, इस वास्ते उप विभागीय अधिकारी संपत खलाटे, तहसीलदार मलिक विराणी, सावनेर थानेदार रविंद्र मानकर, मुख्य अधिकारी किरण बगड़े आदि ने सभी विसर्जन स्थानों पर भेंट दी। वहीं नगर पालिका के अधीक्षक दिनेश बूधे, पंकज छेनिया, मधुकर लोई, धीरज देशमुख, प्रदीप गवई आदि परिश्रम ले रहे हैं। गांधी चौक स्थित गणेश विसर्जन हेतु स्थापित कृत्रिम जल कुंभ को लायंस क्लब के एडवोकेट अभिषेक मुलमुले, डॉक्टर शिवम पुनियानी, वत्सले बांगरे, पीयूष झिंझुवाड़िया आदि द्वारा गुब्बारे, फूल मालाएं और रोशनाई से आकर्षक रूप से सजाया, जो आकर्षण का केंद्र बना रहा। वहीं बस स्थानक और बाजार चौक आदि स्थानों पर उक्त तरह की सजावट न होने से चर्चाओं का बाजार गर्म था। INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।